Hello friends, welcome to royal study. दोस्तों, आज के स्टूडियो में मध्यप्रदेश पुलिस से संबंधित एक बड़ी अपडेट यहाँ पर आपकी निकल कर आ रही है। उससे संबंधित हम बात करेंगे क्या क्या चीज़ें आपकी निकल कर आ रही है और क्या ये सभी चीज़ें आपकी हो सकती है या फिर आपको यहाँ पर पागल बनाया जा रहा है। तो दोस्तों, यहाँ पर देखिए, सबसे पहले लिखा रहा है पंद्रह हज़ार पुलिस कर्मियों की जो है एक साथ होगी भर्ती। उसके साथ में यहाँ पर गृह मंत्री ने कुछ आदेश भी दिए पुलिस भर्ती बोर्ड बनाने के, और यहाँ पर सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे वन बाई वन। तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रहिएगा और एक छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑथेंटिक जानकारी आपको यहाँ पर मिलती रहती है। इसके साथ में आपको मध्य प्रदेश पुलिस और MPPSC से संबंधित तैयारी भी करवाई जाती है। बहुत सारा डेटा आपको Playlist में मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप जाकर उसको चेक कर लीजिएगा। इसके साथ दोस्तों देखिए, आपको बताना चाहेंगे थोड़ी सी चीज़ें कि यदि आप MP police MP police की अगर तैयारी कर रहे हैं तो आप चैनल को एक बार जरूर से जाकर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली वीडियो मिल रहे हैं MP police और MPPSC से रिलेटेड। और अगर आपको और कोई भी वीडियो चाहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, हम जल्द से जल्द वो वीडियोस भी आपके लिए लेकर आने की पूरी कोशिश करेंगे। अब आपको बता देते हैं कि जो न्यूज़ निकल कर आई उसके बारे में भी थोड़े से आगे बढ़ते हैं हम और बता देते हैं क्या क्या चीज़ें आपके लिए निकल कर आ रही हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर आपके सामने शो हो रहा है मध्य प्रदेश पुलिस कर्मियों की यहाँ पर पंद्रह हज़ार भर्तियों की एक साथ जो है चुनौती, और यहाँ पर आप पूरी जानकारी आपको दे देते हैं वन बाय वन। देखिए, यहाँ पर सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं क्या क्या न्यूज़ आपके लिए निकल कर आ रही है, उसके बाद में पूरी चीज़ें आपको बताएंगे। देखिए, सीएम शिवराज सिंह चौहान और उनकी सरकार के लिए आने वाले समय में पंद्रह हज़ार पुलिसकर्मियों की भर्ती कराना चुनौतीपूर्ण साबित हो सकता है। दरअसल प्रदेश में पिछले दो साल से पुलिस और आरक्षक, इसके साथ में उप निरीक्षक की भर्ती नहीं हुई है, जबकि हर साल पाँच हज़ार पुलिसकर्मियों की भर्ती किए जाने का लक्ष्य सरकार ने तय कर रखा था। आपको बता दें, हाल ही में गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी पुलिस भर्ती बोर्ड बनाए जाने के प्रस्ताव को लेकर तैयारी यहां पर करने की अनुमति पुलिस को मुख्यालय को यहां पर दे दी है। आपको बता दें कि शिवराज सिंह चौहान ने पिछले कुछ साल पहले यह घोषणा की थी, थी कि मध्य प्रदेश पुलिस में हर साल पाँच हज़ार लोगों की भर्ती की जाएगी, यानी पाँच हज़ार पुलिसकर्मियों की भर्ती की जाएगी। लेकिन वर्ष दो हज़ार अठारह में चुनाव होने के चलते और इसके बाद दो हज़ार उन्नीस में तत्कालीन कमलनाथ सरकार ने यहाँ पर ये जो तय किया गया पुलिस और इसके साथ में उप निरीक्षक की भर्ती में जो है यहाँ पर नहीं करवाई है, और इसके चलते पुलिस मुख्यालय ने पुलिस भर्ती बोर्ड बनाने की तैयारी की। लेकिन इस दौरान पुलिस मुख्यालय की चयन शाखा ने अफसरों के फेरबदल का जो है प्रस्ताव अटक अटका रहा और हाल ही में केंद्रीय मंत्री नरो यहाँ पर जो मंत्री है गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इस प्रस्ताव से संबंधित पुलिस अफसरों को यहाँ पर बात की है और मिश्रा ने इस प्रस्ताव से संबंधित पुलिस अफसरों को बताया कि इसके बाद यह तय हुआ कि पुलिस भर्ती बोर्ड के प्रस्ताव तैयार कर गृह विभाग को भेजा गया है।
और इसके साथ में यदि यहाँ प्रस्ताव पारित और मंजूर हो जाता है तो पिछले तीन साल का बैकलॉग यानी पंद्रह हज़ार आरक्षक और उप निरीक्षक की जो भर्ती है, इसका रास्ता मध्य प्रदेश में खुल सकता है। हालांकि यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि इतनी बड़ी तादाद में एक साथ भर्ती कर पाना फिलहाल सरकार के लिए संभव नहीं है। ऐसा माना जा रहा है कि तीन साल के बैकलॉग को दो साल में भरने का यहाँ पर प्रयास किया जाएगा। इसके साथ में छोटी सी न्यूज़ यहाँ पर आपके लिए भी निकल कर आ रही है। दो चरणों में भर्ती की मिली थी अनुमति। आपको बता दें कि पीएचक्यू ने पिछले साल 2018 के लिए लगभग तिरपन सौ पुलिसकर्मियों की भर्ती का प्रस्ताव शासन को भेजा था, जिस पर दो चरणों में भर्ती किए जाने की अनुमति वित्त विभाग ने दी थी, जिसमें एक बार में सत्ताईस सौ पुलिसकर्मी और अगले जो चरण में बाकी पुलिसकर्मियों की भर्ती किए जाने की मंजूरी मिली थी। लेकिन परीक्षा किस एजेंसी से करवाई जाए इसको लेकर कोई सरकार ने कोई निर्णय नहीं लिया था और यहाँ पर इसी के कारण ये जो vacancy है जब से अटकी हुई है। तो देखिए यहाँ पर पूरी चीज़ें यहीं से आकर आपकी रुकती है मध्य प्रदेश पुलिस भर्ती से रिलेटेड कि कब ये भर्ती आएगी और कब यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपकी होंगी। तो आपको बता देते हैं ये जो भर्ती है अभी इसका फ़िलहाल कोई भी इसका अपडेट नहीं है या स्टेटस नहीं है कि जो भर्ती है आने वाली है। यहाँ पर ये भर्ती हो सकता है अगले साल तक भी निकल कर आए या हो सकता है इस साल ना निकले। तो देखिए सबसे बड़ी बात ये रहेगी कि ये जो भर्ती है यहाँ पर जो न्यूज़पेपर में दे रखा है ये पूरी तरह से आप देख सकते हैं। कहीं ना कहीं देखिए इसके ये जो आपका कोरोना चल रहा है अभी, वो कोरोना के बाद में कहीं ना कहीं उपचुनाव आ जाएंगे, उपचुनाव के बाद में जो है और इस भर्ती को डिले किया जाएगा।